अड़तालीस घंटों में बदलने वाला है मौसम, बारिश, ओलावृष्टि और ठंड का अलर्ट। दोस्तों, स्वागत है आपका namaste india news में। मैं हूं आपका दोस्त नवीन शर्मा। हम बात करें मौसम विभाग के ताज़ा अपडेट की। तो क्या अपडेट है, चलिए जान लेते हैं। यदि आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन अवश्य दबाएं, जिससे कि अपडेट रहें आप देश की सभी कैटेगरी के अपडेट एवं अलर्ट खबरों से। चलते हैं अपडेट की ओर। दोस्तों, दिल्ली एनसीआर समेत समूचे उत्तर भारत में जो है मौसम विभाग ने बड़ा अलर्ट जारी किया है और मौसम का मिजाज जल्द ही बदलने वाला है आने वाले 24 से 48 घंटों में। दिल्ली, पंजाब, हरियाणा में जहां अच्छी धूप निकलने से तापमान में कमी आई है, वहीं उत्तर प्रदेश, बिहार और अन्य राज्यों में बारिश और शीतलहर से गलन बढ़ गई है। साथ ही घना कोहरा छाने से ट्रेनों और फ्लाइटों पर भी असर पड़ रहा है। राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में कोहरे के कारण दृश्यता 200 मीटर तक दर्ज की गई है। वहीं वायु गुणवत्ता सूचकांक 400 के करीब बहुत, बहुत ही खराब श्रेणी में पहुंच गया है। भारतीय मौसम विभाग आईएमडी के अनुसार न्यूनतम तापमान 6 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है और पंजाब, हरियाणा में शीतलहर में कमी देखी गई है। पिछले कुछ दिनों से पारा में लगातार बढ़ोतरी के साथ पंजाब और हरियाणा के अधिकांश हिस्सों में शनिवार को शीतलहर में कमी आई है, लेकिन कई हिस्सों में कोहरा पड़ना जारी है। आईएमडी के अधिकारियों ने बताया है कि 6 जनवरी से अलग अलग स्थानों पर ओलावृष्टि और गरज के साथ छींटे पड़ने की संभावना है। तब तक पारे में लगातार बढ़ोतरी होगी, जिससे आगे ठंड से राहत मिल सकती है। हरियाणा का हिसार और पंजाब का फरीदाकोट क्रमशः तीन दशमलव आठ और तीन दशमलव छः डिग्री सेल्सियस तापमान के साथ सबसे ठंडा दर्ज किया गया है। उत्तर प्रदेश में मौसम साफ रहने के आसार। उत्तर प्रदेश की राजधानी के आसपास के इलाकों में मौसम साफ रहने की संभावना है। न्यूनतम पारे में कुछ बढ़ोतरी हुई है, पर ठंड से राहत मिलने के आसार अभी नहीं दिख रहे हैं। शनिवार को लखनऊ का न्यूनतम तापमान दस दशमलव एक डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया और मौसम विभाग के अनुसार पश्चिमी विक्षोभ कमजोर पड़ने के कारण मौसम का मिजाज सही होने लगा है। हालांकि अभी ठंड कम नहीं होगी और कई इलाकों में हुई ओलावृष्टि और बारिश के कारण ठंड अभी संपूर्ण भारत में जारी रहेगी। बिहार में बादल बूंदाबांदी के आसार। बिहार की राजधानी पटना सहित राज्य के अधिकांश क्षेत्रों में बादल छाए हुए हैं और मौसम विभाग के अगले बताया है कि अगले 48 घंटों में दो से तीन दिनों के अंदर मौसम में किसी खास बदलाव से इनकार किया गया है। इस बीच राजधानी पटना के न्यूनतम तापमान में शुक्रवार को तुलना में शनिवार को मामूली कमी दर्ज की गई। वहीं पटना मौसम विज्ञान केंद्र के मुताबिक शनिवार को पटना में न्यूनतम तापमान ग्यारह दशमलव आठ डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया, जबकि गया में बारह दशमलव आठ डिग्री और भागलपुर में तेरह दशमलव जीरो, पूर्णिया में बारह दशमलव नौ डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है। मौसम विज्ञान केंद्र के मुताबिक अगले एक से दो दिनों तक मौसम में किसी बड़े बदलाव की संभावनाएं नहीं है। अगले दो से तीन दिनों तक राज्य के अधिकांश क्षेत्रों में बादल आते आते रहेंगे और बीच बीच में बूंदाबांदी और हल्की बारिश होगी। इसके बाद बादल छटेंगे और तापमान में गिरेंगे। मनाली में हल्की बर्फबारी। पर्यटन स्थल मनाली में ताज़ा बर्फबारी होने के साथ हिमाचल प्रदेश के अधिकांश हिस्सों में शनिवार को शीतलहर और कड़ाके की ठंड बढ़ गई है। मौसम विभाग के अधिकारियों ने कहा है कि इसके अलावा शिमला जिले में कुछ स्थानों पर ताज़ा बर्फबारी देखी गई है, जिससे पर्यटकों के चेहरों पर खुशी छा गई है। बर्फीली हवाओं के कारण इस शहरों के निवासियों को कड़ाके की ठंड का अनुभव हुआ है और न्यूनतम तापमान जीरो दशमलव सात डिग्री सेल्सियस तक पहुंच गया है। तो दोस्तों, आने वाले अड़तालीस घंटों में उत्तर भारत के क्षेत्रों में तो मौसम परिवर्तित हो रहा है, परंतु यदि हम बात करें बिहार और इन क्षेत्रों के तो यहाँ कुछ खासा परिवर्तन मौसम में नहीं होगा, परंतु उत्तर भारतीय क्षेत्रों में अड़तालीस घंटों में बारिश और ओलावृष्टि और शीतलहर यानी कि ठंड की संभावनाएं हैं। तो वीडियो को इसलिए शेयर करें अपने व्हाट्सअप फेसबुक पर, ताकि सब लोग जान सकें लेटेस्ट अपडेट को रह सके देश की सभी कैटेगरी खबरों से अपडेट अलर्ट, सावधान एवं सतर्क।